तो किसान भाइयों, जमाने के साथ भी हमारे जो thrips है, थ्रिप जैसे कीटक है, रोग है, वो भी एडवांस होते जा रहे हैं। तो अगर वो एडवांस होते जा रहे हैं तो हमें भी एडवांस होकर ही उनका ट्रीटमेंट करना पड़ेगा। अगर हम ऐसा नहीं करेंगे तो भाई कंट्रोल ही नहीं होगा। क्योंकि आप देखो, पहले के ज़माने में thrips आता था तो भाई हम नहीं देखते थे कि भाई ये बाल्यावस्था में, अडल्ट स्टेज में, प्रौढ़ावस्था में या फिर बूढ़ा हो चुका है, ये भी नहीं देखते थे। सिर्फ हम क्या करते थे, हाँ thrips आया है स्पिंट्रॉल डाल दो भाई। स्पिंट्रॉल डालने के बाद तो thrips चेक करना भी उस दवाई का पा दवाई के ऊपर शक करने जैसा है, ऐसी हमारी धारणाएं थी। लेकिन अब कहाँ गई वो धारणा? अभी Delegate हो गया है, Exponus हो गया, ऐसे बड़ी बड़ी वाली दवाइयां डालने के बाद भी अगर thrips control नहीं होते तो समझ जाओ हमें एडवांस बनना पड़ेगा। तो आज के इस वीडियो के अंदर हम आपको एडवांस जरूर बनाएंगे, लेकिन उसके लिए एक लाइक भी बनता है। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की। तो सिर्फ तीन स्टेप में thrips control करना है। तीन स्टेप क्यों भाई? पहले तो एक में होता था, अभी तीन स्टेप क्यों? क्योंकि तीन स्टेप में तीन स्टेजेस को हमें कंट्रोल करना है। मतलब अभी हमें पहले बाल्यावस्था को खत्म करना है, फिर अडल्ट स्टेज को खत्म करना है, फिर भाई बूढ़ा बुढ़ापे को भी खत्म करना है, जो बचे उसको भी एकदम क्लीन करना है। तो आपका प्लॉट अगर thrips से ग्रसित है तो यहाँ पे आपको एक सूचना देना चाहता हूँ शुरुआती में कि आपकी जो भी फ्लावरिंग होगी उसको टाटा बाय बाय करना पड़ेगा, या फिर जब आपकी फ्लावरिंग कम होगी तब आप इस फॉर्मूले का इस्तेमाल करेंगे तो आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। इन तीनों फॉर्मुलेशन में आपका बीच वाला जो फॉर्मुलेशन है या फिर दूसरा और तीसरा फॉर्मुलेशन है उससे फ्लावर ड्रॉपिंग नहीं होता है, लेकिन जो पहला वाला फॉर्मुलेशन रहेगा उससे फ्लावर ड्रॉपिंग होगा। ये डिस्क्लेमर में पहले वीडियो स्टार्ट होने से पहले दे देता हूँ। जैसे कि हमने ब्लाइट वाले वीडियो में देखा कि यार बैक्टीरियल ब्लाइट अलग होता है, फंगल फंगल ब्लाइट अलग होता है, मतलब बैक्टीरियल ब्लाइट और आपका लेट ब्लाइट अर्ली ब्लाइट अलग होता है। जैसे कि हमने विल्ट वाले वीडियो में देखा कि भाई बैक्टीरियल विल्ट अलग होता है, फंगल विल्ट अलग होता है, वैसे ही thrips के अंदर हमारा Black Thrips अलग है और Yellow thrips अलग है, लेकिन दोनों की जो भी एक अवस्था है, जो लाइफ साइकिल है वो सेम है। तो यहाँ पे अभी हमें क्या करना है, तो यहाँ पे समझ जाओ कि सबसे पहला जो कॉम्बिनेशन रहेगा thrips के लिए वो क्या है, यहाँ पे समझ जाओ। सबसे पहला कॉम्बिनेशन हमारा रहने वाला है जो कि 200 लीटर पानी के लिए रहेगा। सबसे पहले आपको क्या करना है, एसीफेट 200 ग्राम प्लस इसके साथ आपको लेना है रोगर 200 ml प्लस इसके साथ लेना है आपको एसीफेट रोगर प्लस इसके साथ आपको लेना है क्लोरोपायरिफॉस।
क्लोरोपायरिफॉस आप 20 परसेंट वाला लेंगे तो यहाँ पे 500 सौ ले लेना है और अगर 50 प्रतिशत वाला लेंगे तो यहाँ पे आपको 200 सौ लेना है 200 लीटर पानी के लिए। तो ये पहला कॉम्बिनेशन आपको डाल देना है, जिससे क्या होगा, जो भी बाल्यावस्था वगैरह होगा, अंडे वगैरह होंगे, वो इस कॉम्बिनेशन में खत्म हो जाएँगे, कुछ भी नहीं रहेगा, कुछ भी बचेगा नहीं थ्रिप्स का। तो इसके बाद आपको क्या करना है, आपको सेकंड कॉम्बिनेशन डालना है। सेकंड कॉम्बिनेशन, अभी आप कहोगे कि सर ये बाल्यावस्था अडल्ट स्टेज है, आप क्या कह रहे हो? तो ये बात को पहले समझ जाओ कि भाई आप जो थ्रिप्स को देखते हो ना, फिर सिर्फ ऐसा मत देखो कि भाई ये थ्रिप्स आया है तो अभी दवाई डालते, वो थ्रिप्स का जो स्टेजेस है उसको भी समझने का कोशिश करो, क्योंकि उसमें भी एक बाल्यावस्था दिखती है। छोटा थ्रिप्स दिखा तो वो बाल्यावस्था होती है, बड़ा थ्रिप्स दिखा तो वो अडल्ट स्टेज होती है, प्रौढ़ावस्था होती है। तो अगर आपके फसल के अंदर प्रौढ़ावस्था दिख रही है तो ये गलती आपकी है, क्योंकि आपने प्रिवेंटिव काम अच्छा नहीं रखा, कोई ड्रिंचिंग हो गया हो गया या फिर आपके जो प्रिवेंटिव में जो स्प्रे थे वो कमजोर पड़ गई, या फिर ये कवर करते करते आपने कुछ गलतियां कर दी, जैसे कि बारिश हो गई तो नाइट्रोजन ज़्यादा बढ़ गया, आपने कुछ टॉनिक डाल दिया तो नाइट्रोजन ज़्यादा बढ़ गया, पत्तियां मुलायम हो गई, तो ये सब गलतियों के कारण ये सब बढ़ता रहता है। तो सेकंड कॉम्बिनेशन में हमें क्या डालना है, हमें डालना है Delegate. Delegate एक 200 लीटर पानी के लिए 100 ml लेना है और इसके साथ आपको भाई आपकी फ्लावरिंग ना हो तो भाई आप प्रोपेक्स सुपर का भी इस्तेमाल कर सकते हो, बहुत ही बढ़िया रिजल्ट मिलेगा इसका भी। तो Delegate प्लस प्रोपेक्स सुपर 200 लीटर पानी के लिए प्रोपेक्स सुपर 400 लेना है। तो इस तरीके से आप सेकंड वाला कॉम्बिनेशन ये निकालना है, दोनों में गैप कितना रखना है ये आपको बताएंगे, लेकिन उससे पहले थर्ड वाला कॉम्बिनेशन समझ जाओ। तो थर्ड वाला कॉम्बिनेशन कौन सा है, तो ये दोनों के साथ आपका थ्री एटी परसेंट तक कवर होगा, लेकिन कुछ बचा कुचा रहेगा और हमें नया शूट भी निकालना है। और हाँ, बजट फ्रेंडली रहने वाला है, इसमें महंगी वाली दवा सिर्फ आपका Delegate है, बाकी सब सस्ता वाला ट्रीटमेंट हमने ऐड किया है, क्योंकि अडल्ट स्टेज को कंट्रोल करने के लिए इससे बढ़कर कोई दूसरी दवा हो ही नहीं सकती। तो थर्ड कॉम्बिनेशन के अंदर हम क्या इस्तेमाल करने वाले हैं, थर्ड कॉम्बिनेशन के अंदर हम इस्तेमाल करने वाले हैं देसी दारू। जी हाँ, कोई भी कंपनी का चलेगा, महुआ का भी चलता है, हमने ट्रायल ले लिया, बहुत शानदार रिजल्ट आता है। तो 200 लीटर पानी के लिए 500 ml, ठीक है, देसी दारू 200 लीटर पानी के लिए 500 ml लेना है और उसके साथ आपको लेना है प्रोक्लेम। प्रोक्लेम 200 लीटर पानी के लिए आपको 200 ग्राम लेना है।
ठीक है, तो इस तरीके से ये तीनों स्प्रे अगर आप डालते हो आपके फसल के अंदर, गैप रखना है आपको तीन तीन दिनों का, बीच में तीन दिनों का गैप रखना है, मतलब चौथे दिन आपका हर एक कॉम्बिनेशन जाना चाहिए। अगर ये इन स्टेप को अगर आप फॉलो करते हो तो सौ टका आपका thrips control हो जाएगा, एक 80-90 परसेंट तक हो जाएगा। अभी रहा दस प्रतिशत, फिर भी बचा के क्यों रखा है हमने, नहीं बचा है क्योंकि इसका रिजल्ट ही उतना है। तो जो दस प्रतिशत रहेगा ना, उसको कंट्रोल करने के लिए सिंपल वाली स्ट्रेटजी आपको बता देता हूँ। आपको कोई ना कोई एक कीटनाशक ड्रिप में से छोड़ना पड़ेगा जब आप पहला कॉम्बिनेशन डालोगे तब। तो कौन सा वाला छोड़ेंगे सर, हमारे पास तो बजट नहीं है। भाई पाँच सौ रुपये में आपका लगभग समथिंग बोल रहा हूँ, मेरा इतना श्योर नहीं है, वरना कमेंट भर भर के आएंगे सर इसके दाम इतने हैं उतना है। तो भाई 500 के ऊपर कम ज़्यादा थोड़ा ज़्यादा ऊपर नीचे लग सकता है। तो एसिटामाप्रिड का आप ड्रेंचिंग कर सकते हो, 200 अपना एक एकड़ के लिए 500 ग्राम का आपको इस्तेमाल करना है। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, और भाई आपके लिए इतना मेहनत करते हो तो भाई शेयर करना भी बनता है। और ऐसे ज़्यादा वीडियो देखना चाहते हो तो भाई 2000 लाइक का टारगेट कंप्लीट कर दो, क्योंकि ब्लाइट की तरह, विल्ट की तरह हमने thrips के अंदर भी थोड़ा बहुत तो गोता लगा है, और गोता लगाना चाहते हो तो भाई ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।